तो बच्चों यहां में मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं जिसले आपको बता चलेगा कि हम इन वर्ड्स को लिखते कैसे है और हम जो इन वर्ड्स को कैसे रीड करते है तो बच्चों वर्ड्स एंडिंग फिर एंड ए इसके बाद है बीए बीड और नेच्स है F, R, E, E, Free तो बच्चों आप देख सकते हो ये सारे words जो है ये E, E से end हुए है आप कुछ ऐसे खुद words बना सकते हो जैसे आप लिख सकते हो T, R, E, E, 3 ये भी जो है E, E से end हुआ है तो ऐसे ही कुछ और words भी बनाए जा सकते है फिर जो हमारा next part वो है E, A से हमें words जो है वो ऐसे words रिखने हैं जो E, A से end होते हैं तो पहला word है S, E, A, C दूसरा word है T, E, A, T फिर है P, E, A, P फिर है F, L, E, A, P तो बच्चों और एक word खुद बनाते हैं वो है P, L, E, A, P, तो ऐसे ही आप कुछ और words भी बना सकते है जो end होंगे E, E से और E, A से तो बच्चों ऐसे ही बहुत सारे words है जिनकी आपको प्रैक्टिस कानी है reading की और writing की भी प्रैक्टिस कानी है इससे आपका जो ये topic है sound of E, E and E, A ये clear हो जाएगा तो बच्चों ये जो आपका ये topic है sound of E, E and E, A ये आपकी जो text book है उस पे page number 6 है इस पे बहुत सारे words दिये है जिनका जो end होते है different, different words है जैसे E, D, E, K, E, L, E, P तो बच्चों हम इंको read करेंगे ताकि आपको भी बता चले हम इंको कैसे पढ़ते हैं और कैसे different words जो है कैसे different sound इंके निकलते हैं तो बच्चों पहला जो word है पहले हम पढ़ेंगे E, E, D से कुछ words तो पहला जो word है वो है H, E, E, D, here तो देखो बच्चों H, E, E, D, here दूसरा जो next word है वो है W, E, E, D, here ये दूनों जो है E, E, D से end हो रहे हैं लेकिन इनका जो sound है वो different निकलता है तो ऐसे यहां को होग सारे words है जो E, E, D से लिखे हैं लेकिन इनका जो sound है इनको जब हम पढ़ते हैं तो इनका different sound निकलता है H, E, E, D, here W, E, E, D, here N, E, E, D, need S, E, E, D, seed D, E, E, D, deed F, E, E, D, feed तो बच्चों यह words थे E, E, D से जो end हो रहे हैं इसके बाद हम पढ़ें के वो words जो E, E, K से end हो रहे हैं तो पहला word है L, E, E, K, leak फिर है T, E, E, K, tick फिर है P, E, E, K, peak नेक्स्ट वर्ड है S, E, E, K, seek फिर है W, E, E, K, weak फिर है M, E, E, K, meek तो बच्चों यह हमने words पढ़ें जो end हो रहे हैं E, E, K से तो इसके बाद है E, E, L तो बच्चों अब हमें वह words पढ़ने है जो E, E, L से end होते है H, E, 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 L, heel R, E, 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 L, real P, E, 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 L, peel F, E, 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 L, feel K, E, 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 L, kill and last one is F, E, E, L, feel तो बच्चों इसके बाद हमें पढ़ने हैं वह words जो E, E, P से end हो रहे हैं H, E, E, P, heap W, E, E, P, weave J, E, E, P, jeep K, E, E, P, keep D, E, E, P, deep and B, E, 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 P, beep तो हमें यह words पढ़ें जो E, E, P से end हो रहे हैं अब जो हमें next पढ़ने हैं वह words जो E, A, L से end हो रहे हैं तो बच्चों पढ़ते हैं पहला word D, E, A, L, deal Z, Z, E, A, L, zeel S, E, A, L, seal M, E, A, L, meal and H, E, A, L, heal जो हमारा next है वह है E, A, T से जो words end हो रहे हैं हमें वह पढ़ने हैं S, E, A, T, seat H, E, A, T, heat M, E, A, T, meet N, E, A, T, neat and last one is B, E, A, T, beat तो बच्चों हमने वह words पढ़े जो E, A, T से end हो रहे हैं अब हमें पढ़ने हैं वह words words ending with E, A, N अब हमें वह words पढ़ने हैं जो E, A, N से end हो रहे हैं तो पहला है D, E, A, N, bean J, E, A, N, gene B, E, A, N, bean M, E, A, N, mean and L, E, A, N, lean तो जो नेक्स्ट है बच्चों वह है E, A, K जो words E, A, K से end हो रहे हैं तो पहला है W, E, A, K, weak फिर है P, E, A, K, weak फिर है T, E, A, K, teak नेक्स्ट है B, E, A, K, big और लास्ट वान इस L, E, A, K, league तो बच्चों यह बहुत सारे words हमने पढ़ें जो डिफरेंट डिफरेंट सांट से end हो रहे हैं तो बच्चों यह जो है आप ऐसी ही इसके reading करोगे और इसका जो book work है वो आपके study material पे दिया हुआ है आप उसको हमारे school की website से download करेंगे और इसको अच्छे से पढ़ेंगे भी इसको read भी करेंगे और जो भी book work है और जो भी आपको work sheet पे count दिया दे है आप आप करेंगे copies पे Thank you